नमस्कार गोरकपूर न्यूज में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ पूजा वर्मा आगे बढ़ने से पहले एक नज़र सुर्खियों पर दो दिवसी दोरे पर अपने ग्रेजिन पर पहुचे उत्तर प्रदीश के मुख्यमंटरी योगी आदितिनात विविन कारेकरम में हुए शामिल कोरकनात मंदिर में करेंगे रात्री विश्राम योगपुरुस ब्रमलेन महांत दिग्विजानात की तिरपनवी पुनितिती पर शर्दांजले समारों में गुरक्ष्वीठ अदीश्विर एवं मुख्यमंटरी योगी आदितिनात ने प्रस्तूत की अपनी भाव अभिविक्ती कहा विरासत के प्रती कृतागेता का भाव सनातन धर्म संस्कृती की है विशेष्ता जर्चीतन के बेहतर समन्वे से चलता है जीवन मंगलवार को स्टेफ उत्रप्रदेश की गुरकपूर फील लिकाई ने रेलवे भाती बोर्ट द्वारा आयूजेत ग्रूप डी की ऑनलाइन पत्यों की परिक्षाँ में नकल करने वाले संगठित सौलवर गैंग के चार सक्रे सदस्टे को किया गरफतार भीजा जील प्रदेश की उर्जा राज्यमंत्री इवन वेकलपिक उर्जा विवाग डॉक्टर सोमेंडर तोमर मीडिया से हुए रूबुरू कहा योगी सरकार में हुआ है व्यापक परिवर्तन सभी जीलों में 12 सितंबर से लेकर 19 सितंबर तक चल रहा है एक सब्ता का समधान अभिया शहीद रविंदु सिंग की समिती में प्रतिभा समान समारों का किया गया आयवजन कैसर गंज के सांसत एवन भारती कुष्टी संग के रास्ची अध्यक्ष ब्रजभूशन शरन सिंग ने जिले के सभी ब्लॉकों से करीब 800 टॉप 10 चातर चात्राओं को किया समानित चात्र चात्राओं से कहा अपना तै करो लक्ष बनो गंभीर अपने आप से करो बात की कैसे करे अपनी समस्या का निदान बनो देश का जिम्मेदार नागरेग युगपुरुष ब्रमलीन महंत दिग्विजे नाथ और राश्रसंतर ब्रमलीन महंत अवैदे नाथ की पुनिय स्मृती में संगीत मैश्री राम कथा ज्यान यग का हुआ विश्राम मुख्य मंत्री एवं गुरक्ष पीठ दीश्वर योगी आदिते नाथ ने कहा सत्या ग्रही सनातन धर्म की अटूट आस्था है प्रभूर श्री राम सकरात्मक्ता के साथ सत्य की राह पर चलने की प्रेणा देती है श्री राम कथा गुरक्ष पूर की पहले हाई टेक हेल्थ एटियम का पुद्वार को शुभारम करेंगे सीम योगी शुरुवाती चरण में जन्पद में लगेंगे पांच हेल्थ एटियम महज एक सेम्पल में हो सकेगी उनसर चाथे दो शातिर वाहन चूर मनीश रावत और काशिम को रामगरताल थाने के पुलिस ने किया ग्रिफतार एक मोटर स्टाइकल वा एक स्कूटी किया बरामत फीचा जील और गुरखपूर फुटबॉल एसोसेशन के तत्वा मधान में चल रहे गुरखपूर फुटबॉल लिग प्रतियोगिता के छटवे दिन गौतम स्पोर्टिंग ने केंड्रिय विज्द्याले नमबर एक को दो सूने से हराकर किया अंक हासिल फुटबॉल एसोसेशन के जि गुरखपूर गुरखणात मंदिर पहुचे आपको बता दे कि लगभग दस बजी मुक्यमंटरियोगी आदितिनाथ गुरखणात मंदिर पहुचे जहां पर उन्होंने गुरु गुरखणात का विदी विधान से पूजा अर्चना किया उसके बाद मंदिर में ही इस्थित अपने गुरू ब्रह्मलीन महंत आवैदिनाथ के समाधी अस्तल पर पहुच कर मत्थाटी कर आश्रिवाद लिया लगबग 11 बजी मुक्यमंत्रियोंगी आदितनाथ यूग पुरूष ब्रहमलीन महंत दिग्वजेनाथ महराज की तिरपनवी तता राश्र संथ ब्रहमलीन महंत आवैदिनाथ की आच्वी पुनितिति के उपलक्ष में आईजित सापताहिक शद्धाजली समारों में भाग लिए रात्र विश्वा मुक्यमंत्रियोंगी आदितनाथ गुरकनाथ मंदिर में करेंगे। में आईजित सापताहिक शद्धाजली समारों की अंतरगत मंगलवार आश्वीन कृष्णतितिया को महत दिगुजेनाथ की पुनितिति पर अपनी भाव अभिव्यक्ति कर रहे थे। भाव को ठीक से समझता है। गुरक्षपीर अधीश्वर ने कहा कि जीवन चक्र जड़ चेतन के बहतर समनवे से चलता है। यही कारण है कि हमारे सनातन धर्म ने वनस्पतियों जीव जन्तुओं के महत्व को समान रूप से स्विकार किया है। वर्स में दो बार हम नौरात्र के जर्ये स्रिस्ट्री की आदे सक्ति के प्रती कृताग्यता का भाव प्रकट करते हैं। तो वर्स में एक पक्ष अपने पूर्वजों के प्रती कृताग्यता हे तू तरपन करते हैं। परवत योहारों के परती लगाओं भी कृत गिता गयापित करने का माध्यम है मुक्यमंट्रियों की आदेतिनाथ ने कहा कि पूरव जो तथा अपूर आपनी विरासत की प्रती कृत कृत अद्भूत परमपरा है पित्र प्रक्ष की तित्याती थी को ब्रमलीन महंत दिगविजेनात तथा चतूरती थी को ब्रमलीन महंत अवेदेनात की पुनिती थी एक दूसरे से जुड़ी हुई है इस औसर पर यहां होने वाले आयोजन में प्रमलीन आचारेद्वे की पुने इसमितिया सुता ही जुर जाती है इस औसर पर महंत दियों ने धर्म समाज वा रास्ट के लिए जिन अमूलियों वा आदर्शों की अनरूप सिक्षा स्वास्त्वा सेवा के विभिने प्रकल्पों को लोक कल्यार से जोड़ा उन्हें और आगे ले जाने की प्रेणा भी मिलती है सीम योगी ने कहा कि 5857 के प्रतम सुतंता संग्राम में बिटिस हुकूमत ने गुरक्षपीट के ततकालिन महंत गोपालनाथ जी को गृफतार कर लिया था उन पर आरोप था कि वाकरांतिकारियों को प्रश्य देते हैं जब भी जरुरत पड़ी सनातन धर्म की रक्षा के लिए संतों ने बर्चल कर भाग लिया उन्होंने कहा कि धर्म वारास्ट की रक्षा के लिए सास्र के साथ सास्र का संधान करने की हमारे संत समाज की सम्रिद परंपरा रही है यह हमारी हजारों वर्सों की विरासत भी है मुकी मंद्री ने कहा कि हमारी भारती ज्यान परंपरा को पुनरस्थापित करना अवश्यक है नैमी शरण ये धाम का उल्लेक करते हैं उन्होंने कहा कि यह धाम हमारी वैदिक परंपरा को लिपी बद्दि करने की धर्ती है पर वर्तमान में कम ही लोग इसे जान पाते हैं पूरी दुनिया जब कोरोना महमारी से तरस्ते थी तब प्रधान मंतुरी नरीन रिमोदी भारत में रास्य सिक्षानीती लाएं या सिक्षानीती युवाओं को सैध्धान्तिक वावयवारिक ज्यान देने के साथ तक्नीकी ज्यान में भी सक्षम बनाने का माद्यम है रास्य सिक्षानीती हमारी प्राचीन गुरुकुल परंपरा को आधुनिक स्वरूप देने का एक सारगर्भित प्रयास है प्रदानमंत्री नरीनर मोधी के प्रयासों से 21 जून को विश्वी योग दिवस मनाया जा रहा है वैश्विक मंच पर 200 देश इस आयोजन से जुड़कर योग की महत्ता से परचित हो रहे हैं कुम्ब 2019 में सुक्षिता सुरक्षा सुवस्था का एक नया मानक स्थापित हुआ वैश्विक मंच पर इसे मानुत्ता की अमूल सांस्कृतिक धरोवर के रूप में मानेता मिली सियम योगी ने कहा कि हमारी कमी यह है कि हम किसी घटना के मूल लियंकन का प्रयास नहीं करते हम सफलता को व्यक्तिगत पुर्शार्ट मान लेते हैं सफलता व्यक्तिगत नहीं होती बलकि या सामोहिक प्रयासों का परिणाम होती है सफलता में टीम के एक-एक सदस्य का योगदान होता है जैसे सेतु बंध की निर्मार में विशाल वानर भालूं से कम योगदान के लहरी का भी नहीं रहा गुरिश पीठ दीश्वेर ने कहा कि महंत दिगविजेनार तिरपन वर्स पूरू ब्रमलीन हुए लेकिन तब से ऐसा कोई वर्स नहीं जब उनके प्रती कृतगिता ग्यापित करने का सापता है करेकरम ना होता हो इसी करम में वर्स 2017 में योगी राज गंभीर नात की इसमिती में पूर्नेती थी सताब्दी महोस्व का आयोजिन किया गया था इन आयोजिनों में जलंत मुद्दो पर संतजनों वा विद्वानों का मागदर्शन समाज को प्राप्त होता है दिगविजे नात जी ने गुरक्ष पीट को वर्तमान श्वरूप दिया महरण परताप सिक्षा परिशत की नीव रखकर स्यक्षक क्रांती की ज्वाला जलाई उनके अभियान को महंत अवैदेनात ने आगे बढ़ाए या देखकर आत्मिक संतुस्ची होती है कि गुरक्ष पीट की संस्थाएं अपने संस्थापकों की भावनाओं के अनुरूप योगा नुकूल और देशे नुकूल आगे बढ़ रही है शद्धान जी समारों में सुग्रीव किलाधीश आयुद्या सिपधारे जगत गुरू रामा नुजाचारे सौमी विश्वीश प्रपन्ना चारे ने कहा कि विविनिता में एकता का दर्शन गुरक्ष पीट की परंपरा रही है ब्रमलीन महंत दिगवजेनाथ एम महंत अवैदेनाथ के इसी अभियान को योगी आदितिनाथ आगे बढ़ा रहे हैं मुकी मंट्री बनने के बाद भी उनमें सहजता, सौम्यता और सरलता पूरूरत है आजादी के बाद भारत माता को जिन सपूतों के जरूरत थी वा योगी आदितिनाथ जैसे सपूतों के रूप में अब जाकर मिली है योगी जी की चर्चा आज विश्वे में है, उनके जैसा नित्रत्व करता पूरे विश्वे में कोई और नहीं है दुगधिश्वे नाथ मंदिर गाजयबाद के महंत नारायन गिरी ने कहा कि ब्रमलीन महंत दिगवजे नाथ ने धर्म, सिक्षा, चिकिस्सा और समरस्ता का जो सूत्र दिया वर्तमान पीठ अदिश्वे योगी आदितिनाथ लोग कल्यान है तो उसी विरासत को आगे बढ पूर्ण कर रहे हैं कालिका मंदिर नए दिली के महंत सुरिंदिनाथ ने कहा कि महंत दिगवजे नात वा महंत अबैदिनाथ ने राजी नीती को भी लोग कल्यान का ज़रिया बनाया नेमिसर अरण स्याय स्वामी विद्धिय चैतन ने गोरक्ष पीट को संपूर्ण विश् सक्षावा सामाजिक समरस्ता का महत्पूर्ण स्तंब बनाया उन्होंने कहा कि इस पीच के ब्रहमलीन महंतों के संकल्पों को वर्तमान गुरक्ष पीठ अदीश्वेर योगी आदितिनाथ पूर्ण कर रहे हैं हरी दुआर से आई योगी महासभा की महामंत्री योगी चिताई इनाथ ने कहा कि गुरक्ष पीच के ब्रहमलीन महंतों के आदाशों पर चलते हुए वर्तमान पीठ अदीश्वेर एवा मुक्य मंट्री योगी आदितनाथ ने उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बना दिया है अब यूपी ही नहीं अब हर प्रांत के लोग योगी इतिनाथ को प्रदानमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं स्वागस संबोधन महान प्रताब सक्षापषाद के अद्ध्ध प्रोफेशर उद्धर प्रताब सिंग ने कहा कि ब्रहमलीन महंत दिगवज़ेनाथ सक्षा को रास्ची वैक्तित्वे के निर्मार का माध्यम म सिक्षा की जियोती आज चार दर्जन से अधिक संस्थारों के माध्यम से प्रजलित है इसी क्रम में ब्रह्मलीन महांत अबैदेनात की इसमिति को नमन करते हुए उन्होंने कहा कि वह समाज को समरस्ता के सूतर में पिरोने वाले राश्य संत्र और श्री राम मंदिर निर्मार के अगरदूत रहें श्रद्धांजली समारों में महायोगी गुरकनात विश्वित द्याले के कुलपती मेजर जनल डॉक्टर अतुल वाज पे समित महारान प्रताप सक्षा पाईशा से संबंध संस्थानों के प्रमुको प्रतिनिधियों ने भी एक-एक कर ब्रमलीन महंत दिग्विजेनात के प्रति श्रद्धांजली अर्पित की संचालन डॉक्टर श्रीभगवान सिंग ने किया श्रद्धांजली समारों का शुबारं ब्रमलीन महंत दिग्विजेनात एवं ब्रमलीन महंत अवैदेनात के चित्रों पर पुसपांजली से हुआ वैदिक मंगला चरण, डॉक्टर रंगनात्र पाथी, गुरक्ष अस्चक का पाथ, गौरत तिवारी वा आदिते पांजे तधा दिगवजे शोत का पाथ, डॉक्टर अभिशेक पांजे ने किया सरशुती वंदना एवंशत धांजली गीत की प्रस्तुती महरान पताब बालिका विद्याले की चात्राओने की इस औसर पर अशर्फी भवन आयुद्या के पीठा दीश्वे जगदगुरू रामा नुजा चारे, स्वामी श्वेधरा चारे, हरी धामा आयुद्या से आये से पधारे, महंत शेरनाथ, योगी कमलचंदनाथ, महंत देवनाथ, महंत लालनाथ, महंत देवनाथ, महंत राम मिलंदास, महंत मिथलेशनाथ, महंत रविंद्रदास, योगी रामनाथ, महंत पंचानन पूरी, गुरकनात मंदिर के प्रिधान पुजारी, योगी कमलनाथ, स दो दिवस्य दोरे पर मुख्यमंत्रियोगी आदितिनाथ अपने ग्रहिचेन पर गोरकपूर गोरकनाथ मंदिर पहुँचे आपको बता दे कि लगभग 10 बजी मुख्यमंत्रियोगी आदितिनाथ गोरकनाथ मंदिर पहुँचे जहां पर उन्होंने गुरु गोरकशनाथ का विदी विधान से पूजा अर्चना किया उसके बाद मंदिर में ही इस्थित अपने गुरू ब्रमलीन महंत अवैदिनाथ के समाधी अस्तल पर पहुँच कर मत्थाटी कर आश्रिवाद लिया लगबग 11 बजी मुख्यमंत्रियोंगी आदितनाथ यूग पुरूष ब्रमलीन महंत दिग्वजेनाथ महराज की तिरपनवी तता राश्र संथ ब्रमलीन महंत अवैदिनाथ की आजवी पुनितिति के उपलक्ष में आईजित सापताहिक शद्धाजली समारों में भाग लिये रात्रि विश्वाम मुख्यमंत्रियोंगी आदितनाथ गुरकनाथ मंदिर में करेंगे गोरक्ष पीठ दीश्वेर एवा मुख्य बंट्रियोगी आदित इनाथ ने कहा कि स्रिस्ट्री प्रकृति पूर्वजो तथा विरासत के प्रति कृतग्यता का भाव सनातन धर्म संस्कृति की पहली विसेस्ता है सनातन हिंदू धर्म संस्कृति में यही कृताग्यता का भाव हमें निरंतर आगे बढ़ने की नई प्रेरिना प्रदान करता है स्यम योगी योगपुरुस ब्रमलीन महंत दिग्वजेनात की तिरपन्वी तथरास चसंत ब्रमलीन महंत अवैदेनात की आच्वी पुनितिति के उपलक्ष में आईजित साप्ताहिक शद्धान जी समारों की अंतरगत मंगलवार आश्विन कृष्ण तृत्या को महंत दिग् कृपा करें तो उसके प्रतीकृतागिता ग्यापित करना ही सनातन धर्म का करतवी है यही इसका पहला लक्षन भी है हर सनातन धर्म उलंबी इस भाव को ठीक से समझता है गोरक्ष पीर अधीश्वर ने कहा कि जीवन चक्र जड़ चेतन के बहतर समन वैसे चलता है यही करती कृतागिता का भाव प्रकट करते हैं तो वर्स में एक पक्ष अपने पूर्वजो के प्रती कृतागिता हे तू तरपन करते हैं पर्वत्योहारों के प्रती लगाओ भी कृतागिता ग्यापित करने का माध्यम है मुख्यमंत्रियोंगी आदितिनात ने कहा कि पूर्व जो तथा अपनी विरास्त की प्रतिक तक गिता ग्यापित करने की गुरक शुपीच की अद्भूत परमपरा है। जो तो सेवा के विभिने प्रकल्पों को लोक कल्यार से जोड़ा उन्हें और आगे ले जाने की प्रेणा भी मिलती है। सीम योगी ने कहा कि 857 के प्रतम सुतंता संग्राम में बिटिस हुकूमत ने गुरक शुपीच के ततकालिन महंत गोपालनाथ जी को ग्रिफतार कर लिया था। उनपर आरोप था की वाकरांतिकारियों को प्रश्षय देते हैं। जब भी जरुरतपड़ी सनातन धर्म की रक्षा के लिए संतों ने बर्चल कर भाग लिया। उन्होंने कहा कि धर्म वाराश्च की रक्षा के लिए सास्र के साथ सास्र का संधान करने की हमारे संत समाज की समरिद परंपरा रही है यह हमारी हजारो वर्सों की विरासत भी है मुक्यमंत्री ने कहा कि हमारी भारती ग्यान परंपरा को पुनर स्थापित करना अवश्यक है नैमी शरन्य धाम का उलेक करते भी उन्होंने कहा कि यह धाम हमारी वैदिक परंपरा को लिपी बद्दिक करने की धरती है पर वर्तमान में कम ही लोग इसे जान पाते हैं पूरी दुनिया जब कोरुना महमारी से तरस्ते थी तब प्रधान मंतुई नरीन रिमोदी भारत में रास्य सिक्षानीती लाएं या सिक्षानीती युवाओं को सैध्धान्तिक वावेवारिक ज्यान देने के साथ तक्नीकी ज्यान में भी सक्षम बनाने का माध्यम है रास्ट्य सिक्षनीती हमारी प्राचीन गुरुकुल परंपरा को आधुनिक स्वरूप देने का एक सारगर्भित प्रयास है प्रदानमंत्री नरींडर मोधी के प्रयासों से 21 जून को विश्वी योग दिवस मनाया जा रहा है विश्वीक मन्च पर 200 देश इस आयोजन से जुड़कर योग की महत्ता से परचित हो रहे हैं कुम्ब 2019 में सुक्षिता सुरक्षा सुवयस्था का एक नया मानक स्थापित हुआ विश्वीक मन्च पर इसे मानोता की अमूल सांस्कृतिक धरोवर के रूप में मानेता मिली सियम योगी ने कहा कि हमारी कमी ये है कि हम किसी घटना के मूल लियंकन का प्रयास नहीं करते हम सफलता को व्यक्तिगत पुर्शार्ट मान लेते हैं सफलता व्यक्तिगत नहीं होती बलकि या सामोहिक प्रयासों का परिणाम होती है सफलता में टीम के एक-एक सदस्य का योगदान होता है जैसे सेतु बंध की निर्मार में विशाल वानर भालूं से कम योगदान के लहरी का भी नहीं रहा गुरक्ष पीठ दीश्वेर ने कहा कि महंत दिगवजे नार तिरपन वर्ष पूरू ब्रमलीन हुए लेकिन तब से ऐसा कोई वर्ष नहीं जब उनके प्रती कृतगिता ग्यापित करने का सापता है करे करम ना होता हो इसी करम में वर्ष 2017 में योगी राज गंभीर नात की इसमिती में पूर्नेती थी सताब्दी महोस्व का आयोजन किया गया था इन आयोजनों में जलन्त मुद्दो पर संतजनों वा विद्वानों का मागदर्शन समाज को प्राप्त होता है दिगविजे नात जी ने गुरक्ष पीट को वर्तमान श्रूप दिया महरन परताप सिक्षा परिशत की नीव रखकर स्यक्षक क्रांती की ज्वाला जलाई उनके अभियान को महंत अवैदेनात ने आगे बढ़ाए या देखकर आत्मिक संतुस्ची होती है कि गुरक्ष पीट की संस्थाएं अपने संस्थापकों की भावनाओं के अनुरूप योगा नुकूल और देशे नुकूल आगे बढ़ रही है शद्धान जी समारों में सुग्रीव किलाधीश आयुद्या सिपधारे जगत गुरू रामा नुजाचारे सौमी विश्वीश प्रपन्ना चारे ने कहा कि विविनिता में एकता का दर्शन गुरक्ष पीट की परंपरा रही है ब्रमलीन महंत दिगवजेनाथ एम महंत अवैदेनाथ के इसी अभियान को योगी आदितिनाथ आगे बढ़ा रहे हैं मुकी मंट्री बनने के बाद भी उनमें सहजता, सौम्यता और सरलता पूरूरत है आजादी के बाद भारत माता को जिन सपूतों के जरूरती वाई योगी आदितिनाथ जैसे सपूतों के रूप में अब जाकर मिली है योगी जी की चर्चा आज विश्वे में है, उनके जैसा नित्रत्व करता पूरे विश्वे में कोई और नहीं है दुगधिश्वे नाथ मंदिर गाजयबाद के महंत नारायन गिरी ने कहा कि ब्रमलीन महंत दिगवजे नाथ ने धर्म, सिक्षा, चिकिस्सा और समरस्ता का जो सूत्र दिया वर्तमान पीठ अदिश्वे योगी आदितिनाथ लोग कल्यान है तो उसी विरासत को आगे बढ रहे हैं कालिका मंदिर नई दिलिके महंत सुरींदिनाथ ने कहा कि महंत दिगवजे नाथ वा महंत अवैदिनाथ ने राजिनीठी को भी लोग कल्यान का जरिया बनाया नैमि सरन सेय स्वामी विद्या चैतन ने गुरक्ष पीठ को संपूर्ण विश्व में गुरक्षा, सि माजिक समरस्ता का महत्वपूर्ण स्तंब बनाया। उन्होंने कहा कि इस पीच के ब्रहमलीन महंतों के संकल्पों को वर्तमान गुरक्ष पीठ अदीश्वेर योगी आदितिनाथ पूर्ण कर रहे हैं। स्वागस संबोधन महाना प्रताप सिक्षा पैस्षत के अद्धिक प्रोफेशर उद्य प्रताप सिंग ने कहा कि ब्रहमलीन महंत दिगवजेनाथ सिक्षा को रास्ची व्यक्तित्वे के निर्मार का माध्यम मानते हैं। इसी क्रम में ब्रहमलीन महानत अबैदेनाथ की इसमिति को नमन करते हुए। उन्होंने कहा कि वह समाज को समरस्ता के सूतर में पिरोने वाले रास्च संथ और श्री राम मंदिर निर्मार के अगरदूत रहें। श्रधानजली समारों में महायोगी गुरकनाथ विश्वित द्याले के कुलपती मेजर जनरल डॉक्टर अतुल वार्ज पे समित महारान परताप सक्षा पाईशा से संबंध संस्थानों के प्रमुखों प्रतिनिधियों ने भी एक एक कर ब्रमलीन महांत दिग्विजेनाथ के चित्रों पर पुस्पानजले से हुआ वैदिक मंगलाचरण डॉक्टर रंगनात्र पाथी गुरक्ष अस्चक का पाथ गौरतिवारी वा आदिते पांजे तधा दिग्विजे शोत का पाथ डॉक्टर अभिश्यक पांजे ने किया सरश्वती बंदना एवम्शद्धान पर पांजली गीत की प्रस्तुती महरान पताब बालिका विद्याले की चात्राउने की इस उसर पर अशर्फी भवन आधिया के पीठा दीश वे जगत गुरु रामा नुजा चारे स्वामी श्वी धरा चारे हरी धामा युद्या से आये जगत गुरु स्वामी राम स्थलो से पधारे महंत शेरनाथ, योगी कमल चंदरनाथ, महंत देवनाथ, महंत लालनाथ, महंत देवनाथ, महंत राम मिलंदास, महंत मिथलेशनाथ, महंत रविंद्र दास, योगी रामनाथ, महंत पंचानन पुरी, गुरकनात मंदिर के प्रधान पुजारी, योगी कमलन समीत बड़ी संक्या में लोग उपस्तित रहें उत्र प्रदेश के उर्जा राजी मंत्री इवं वेकलपिक उर्जा विवहाग डॉक्टर सुमींद तोमान तारा मंडल सरकेट हाउस के सभागार में प्रिशवारता करते हैं कि मुक्यमंटरी योगी आदे तिनात के दिशा निर्देश पर उर्जा के छेटर में कारे हो रहा है 2017 से पहले उर्जा के छेटर में बिजली उत्र प्रदेश के अंदर बहुत ही कम आती थी 2017 के बाद योगी सरकार ने सभी के लिए सामाने रूप से पूरे प्रदेश में विद्धुत आपूर्ती सभी के लिए किया उन्होंने कहा कि उर्जा के छेत्र में जो परिवर्तन हुआ है देश ही नहीं दूसरे देश के लोग भी उत्र प्रदेश में निवीश करना चाहते हैं उन्होंने कहा कि उर्जा के छेत्र में जो बड़े बदला हुए हैं 12 सितंबर से लेकर 19 सितंबर तक समधान दिवस के रूप में एक सब्ता का भियान चल रहा है जिसमें सभी जी लोग में 33 बटे 11 केवी की उपकेंदर पर उपभुकताओं की सुझाओं सिकायत अपनी समस्याओं को लेकर आ रहे हैं तता अधिकारी उनकी समस्याओं को सुने और वहीं पर उनका समधान किया जाए इस समध में गुरकपुर नियूस से बात करते हुए उत्तर प्रदेश के उर्जा राजमंत्रे एवं वैकलपिक उर्जा विभाग डॉक्टर सोमी इंदर तोमर ने कहा शहीद रविंदर सिंग के स्मिती में सिविल लाइन स्थित एक नीजी मेरज हॉल में प्रदिभा समारों का आईजन किया गया मुक्य अतिती कैसर गंज के सांसत इवं भार्ति कुस्ति संग के रास्च अध्यक्ष ब्रिजभूशन सरनल सिंग के द्वारा जिले के सभी ब्लोकों से करीब 40 स्कूल से 800 टॉप 10 चातर चातराओं को समानित किया गया जिसके संबन में कैसर गंज के सांसत इवं भार्ति कुस्ति संग के रास्च अध्यक्ष ब्रजभूशन सरनल सिंग ने बताया कि नेता जी सुभाष चनर बोस का नाम नेता जी था लेकिन उत्तर प्रदीश के अंदर जिनके भी नाम नेता जी के रूप में लिये जाते हैं तो वा स्वर्गे रविंद्र सिंग थे स्वर्गे रविंद्र सिंग चात्रों के नीता थे कुरकपुर विश्विद्याले के चात्र चात्राओं ने ही स्वर्गे रविंद्र सिंग को नीता बनाया था उन्होंने बताया कि स्वर्गे रविंद्र सिंग के इसमिती में सभी ब्लॉकों के चॉप टेन चातर चातराओं को सम्मानित किया गया है उन्होंने बच्चों को कहा कि अपना लक्ष तै करो गंभीर बनो अपने आप से बात करो अपने समस्या का निदान कैसे करें दीश के जिम्मेदार नागरिक बनो इस औसर पर मदन मोहन मालवी प्रोधोगी की विश्विद्याले के कुलपती प्रोफसर जै प्रकास पांडे राजसवा सांसत डॉक्टर राधा मोहनदास अगरवाल अंतरास्टी पहलवान पन्ना लाल यादो इस संबन में गुरकपुर निउस से बात करते वे कैसर गंज के सांसत एवं भारती कुस्ति संगे के रास्टिय अध्यक्ष ब्रजभूचन सरन सिंग ने कहा मुक्य मंत्री एवं गुरकपुर निउस स्वेडियोगी आदित नाथ ने कहा कि मर्यादा पुरुशोत्तम भगवान श्वी राम हर परस्थिती में सत्य के प्रती आगरा रखने वाले सनातन धर्म की अटूड आस्ता है उनका जीवन हम सब को नकरात्मक्ता से दूर रहकर सत्य की रह पर चलते हुए विशन से विसम परिस्थितियों में संघर्स करने की प्रेणा देता है उनके जीवन दर्शन के माद्यम से समुचे समाज का मार्ग दर्शन करने वाली श्री राम कथा का श्रवन बहुत ही सौभागी की बात है सीम योगी गोरकनात मंदिर में युकपूरुस प्रमलीन महंत दिगविजेनात जी महराज की तिरपनमी एवं रासंत प्रमलीन महंत अवैदेनात जी महराज की आज़ भी पुनितिती समारों की उपलक्ष में आयजित सब्त दिवस्री श्रीराम का था ग्यानी यग में अंतिम जनता का काम हो ही नहीं सकता आस्था सामोहिक हो तो उसका विशेश पुन्य फल प्राप्त होता है भगवान स्री राम की कथा का हर एक प्रशंग सभी आस्थावानों को याद है फिर भी हम सभी इस कथा के साथ अत्यंत शाहिदेता से जुड़कर उसमें वर्नित हर घटना कि भावना के साथ प्रभु शीराम के भवे मंदिर निर्मान से जुड़ा हुआ है या पूरी दुनिया के लिए कौतुहल का विशे है शीराम का जन्म कब हुआ इतिहासकार इसकी गर्णा करने में सफल ही नहीं हो पा रहे थे यहीं नहीं इसमें मिथिक भी जोड़ने का प से स्ताभी इसी परंपरा के अनरूप राश्चिपिता महत्मा गांधी ने स्वधीनता आंदोलन में पहली शर्थ रखी थी सत्याग्रा सीम योगी ने सभी लोगों के लिए श्री राम कथा के फलदाई एवं मंगल मैदाई होने की कामना की साथ दिन तक श्री राम कथा का रस्पान व्याष पीच पर विराजमान जगतगुरु रामानुजाचारे स्वामी श्विधराचारे जी महराज पीठा धीश्वर असरफी भवन अयुध्याने कराया करता कि आकरे दिन उन्होंने राम राज्जी के सुरूप का वर्डन करते वे कहा कि रामायन काल के राम अब वक्त चला एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक पे जाने से पहले एक नजर सुर्कियों पर ब्रेक के बाद आपका स्वागत है प्रदीस के हेल्थ इंफ्रेस्ट्रक्शेर का काया कल्प करने में जुटे मुक्यमंट्री योगी आदितनात बुद्वार शाम चार बजे गुरकपूर के पहले हेल्थ एचियम का शुभारम करेंगे या हेल्थ एचियम चरगावा सामु इतजाज की सुवधाय देने के लिए सरकारी अस्पतालों को युद्य अस्तर पर हाइटेक बना रही है इसे सलसले में नई पहल है हेल्थ एचियम की स्थापना गुरकपूर के 23 सरकारी अस्थापत करने की कारी योजना तयार की गई है इसमें जिला अस्पताल महिला पता लग सकीगा सुर्वाती चरण में जिले को दस मशीने आवंटित हुई और उनमें से पांच मिल गई हैं CSC चरण में पहले हेल्थ HM का लोकारपन बुद्धवार को CM योगी के हातों होगा हेल्थ HM के जरीए शरीर की स्किनिंग होगी इसमें ब्लड पिसर, सुगर वजन, लंबाई, शरीर का तापमान, शरीर में आक्सिजन की मात्रा, बॉड़ी मास, इंडेक्स, मेटाबॉलिक रेट, बॉड़ी फैट, ड्वी हाइड्रेशन, पल्स रेट, मसल मास आधी की जाच क चिकन गुनिया, यूरीन टेस्ट, गर्भावस्ता जाच, टाइफाइड, एचाईवी, एसीजी, टी लसी, डी लसी जैसी जाचे हो सकेंगी सीएसी चरगावा के बाद सरदार नगर, जंगल कौडिया, उर्वा और कौडिराम के स्वासर के इन रुपर हेल्थ एचेम लगाए जाएंगे रामगर्ताल थाने की पुलिस ने दो शातिर वाहन चोरों को ग्रिफतार किया है जिसके संबंद में रामगर्ताल थाना प्रभारी कल्यान सिंग सागर ने बताया कि मुक्बिर की सूशना पर दो अभ्युक्तों को डुमवाड हाला से ग्रिफतार किया गया है जिनके पास से चोरी की एक मुटर साइकल वा एक स्कूटी को बरामत किया गया है रामगर्ताल थाना प्रभारी ने बताया कि अभ्युक्तों के उपर थाने में मुकदना पंजिकरित कर जेल पेज दिया गया है गलPS तर करने वाली पुलिस टीम में रामगरताल थान्ः प्रभारी कंलर्यान सिंग सागर, आजाद चौक चौकी प्रभारी बब्लू कुमार, आजाद नघर चौकी प्रभारी प्रशुत्थर्त आनंद सिंग, कांस्टेल विनिज सिंग, सूरेनग्र वर्मा, प्रवीन कुमा चंदन भार्टी शामिल रहें गुरःपूर फुटबॉल एसोसेशन के तत्वावधान में सेंटर ड्यूस महाविद्याले की खेल मैदान पर चल रहे गुरःपूर फुटबॉल लिग प्रतियुगता के चटवे दिन गौतम स्पोर्टिंग पूल डी में मैच के प्रारमब के तीसरे और पांच्वे मिनट में अविशेक और विशाल ने तबर तोल गोल करके गौतम स्पोर्टिंग को दो सून्य की बढ़त दिला दी इसके पस्चाथ मैच के निरधारित अविदी में कोई भी गोल नहीं हो सका गौतम स्पोर्टिंग दो सून्य से विजई रही वही दूसरा मैश टाउन कलब बास गाउवा एनफस चरगाउवा की मत दिखे लागया मैश प्रारम के 24 मिनट में चंडरकेतु ने पहला गोल करके अपनी टीम एनफस चरगाउवा को एक सून्य से बढ़त दिला दी परंतु यह बढ़त जादा समय तक बनाना रह सेका 26 मिनट में बास गाउव के रितिक सिंग ने बराबरी का गोल करके स्कोर एक एक कर दिया अंत में दोनों टीमें एक एक गोल की बराबरी पर छूटी इस मैश के निर्णायक वी के चौबे अमरनात रहमतुलाः वाविकास रहे इस औसर पर गुर्यकपूर फुटबॉल संग के उपाद्यक्ष उपेंदर मनीति पार्टी एनपी गौर्ड हमजा खान अश्वनी कुमार यादो संजेश शाहनी कौतम सरकार शहित अन्ने लोग उपस्तित रहे इस संबन में गौर्यकपूर न्यूज से बात करते हुए गौर्यकपूर फुटबॉल एसोसेशन के जिला सचिव हमजा खान ने कहा गौर्यकपूर न्यूज में आज के यह बस इतना ही जाने से पहले एक नजर सुरकियों पर अब मुझे दे इजाज़त नमस्कार रेलवे भरती बोर्ट दोरा आज़ित परिक्षा में अनुचित तरीके अपना कर फरजी अभ्यरतियों के न्यूकती कराने के संबन्द में कई सॉलवर गैंग के सक्रिय होनी की सूशना स्टेफ उत्रप्रदीश को प्राप्त हो रही थी उक्त सूशना को विक्सित करने हैं तो स्टेफ उत्रप्रदीश के विविन टीमों फील्ड इकाई को निर्देशित किया गया था जिनके अनुपालन में नवीन कुमार, पुले सुपाधीक्षक, स्टेफ फील्ड इकाई प्रियाग राज एवं लाल परताप सिंग पुले सुपाधीक्षक लखनों के परियरेक्षिन में टीमें गठित कर अभी सूशना संकलन की कारवाई प्राराम भिकी गई अभी सुशना संकलन के क्रम में ग्यात हुआ कि मंगलवार को जनपद गुरकपूर में स्वास्तिक ऑनलाइन सेंटर नौसरल पर एक सॉलवर परिक्षार्थी की जगा परिक्षा देगा इस सूशना पर निरिक्षिक सत्य प्रकास सिंग के निर्थितों में हेड कॉंस्टेबल अकिलेश कुमार सिर्वास्तो कॉंस्टेबल महिंड प्रताप सिंग टीम द्वारा स्वास्तिक ऑनलाइन सेंटर नौसरल के पास से अवश्चक बलप्रियोग कर तीन व्यक्तियों को ग्रिफतार व्यक्तियों से पूश्टाज पर ग्यात हुआ कि स्वास्तिक ऑनलाइन सेंटर के कक्ष में मूल अभ्यर्थी मिथिलेश कुमार के अस्थान पर सॉल्वर रंजीत कुमार बैठा है ततपस्ता सेंटर के अंदर जाकर सेंटर पर ड्यूटी पर मौजूद कर्मियों को साथ लेकर सॉल्वर को ग्रिफतार कर लिया गया ग्रिफतार अभ्युक्तों के पास से एक अदद फरजी कूट रचित मद्दाता पहचान पत्र एक अदद फरजी कूट रचित आधार कार्ड कई अदद फरजी कूट रचित परिक्षा प्रवीश पत्र जिस पर नाम किसी और का एवन फोटो रंजीत कुमार का दो अदद रफ सीट, एक अदद वेरिफाइड का मोहर, एक अदद फोटो पिपर जिस पर कूट रचित फरजी फिंगर प्रिंट तयार किया गया छी अदद मोवाइल फोन, वेविन लोगों की कई अदद आधार कार्ड, पैन कार्ड, मद्दाता पहचान पत्र, फैविकोल का डिब्बा, मेक अप का सामान, विंग, नकली सिरकाबाल, दो अदद मोटर साइकल पैशन प्रो यूपी 53, एजट 5214 वा होंडा लीवा यूपी 53 CU 5097, गिरफतार अभ्यूक्तों की पहचान, पहला रंजीत कुमार, पुत्र, राम परशाद, राम निवासी, मोहला, गाड़ी खाना, पोश्ट थाना, खगॉल, जनपत पतना, विहार, वर्तमान पता, मकान नंबर 3, ओबलिक 1, ओबलिक D, चित्ती रेलवे कॉलोनी, लखना सॉलवर, दूसरा, अखिलेश्वर सिंग, पुत्र स्वर्गी श्याम बहादुर सिंग, निवासी ग्राम वा पोस्ट, अहिरोली बगेल थाना बंकटा, जनपत देवरिया, वर्तमान पता, पादरी बजार, गुरकपूर तीसरा, मिथलीश कुमार, पुत्र, माता दिन निवासी ग्राम वहरामपूर, पोस्ट भाई साब, थाना खोराबार, जनपत, गुरकपूर परिक्षारती, चोथा, रामनरीश पुत्र, सुंदरलाल, यादो, निवासी ग्राम, शिम्रा, पोस्ट, मलिक, मौउच, चौबार सेंटर, नौसर में आज मिथलीश कुमार की जगहा पर परिक्षा देने आया था, बताया कि मैं लखनव, चंडिगर, प्रियाग, राज, उत्रकंड, आदी, कई अस्थानों पर सॉलवर के रूप में परिक्षारतियों के अस्थान पर परिक्षा दे चुका हूं, बाकी अन अस्थानों पर दिये गए परिक्षाओं के संबंद में याद नहीं है, पिछले कई वर्सों से यही काम कर रहा हूं, इसके बाद बरामत बिग और अने मेकप के सामान के बारे में पूछा गया तो बताया कि अभियर्तियों के रंग रूप के हिसाब से अपने चेहरे का मेक माध्यम से अभियर्तियों के फोटो के अस्थान पर अपना फोटो मिक्स करके लगा देता हूं। नियुक्ति हो जाने के बाद पांच लाख रूपए अकली श्वर सिंग को देना था। गिर्फतार अभियुक्तर राम नरीश ने बताया कि मैं रंजीत कुमार का सही योगी हूं, मैं भी अभियर्तियों को खोज कर लाता हूं, जिससे मुझे भी कुछ पैसा कमीशन के तौ था कि अग्टिर्प्रदेस के उर्जाराजय मंत्री यवं वेकलपिक उर्जा विवाग डॉक्टर सूमींदितुमान तारामंडल इस ते सरकित हाउस के सभागार में प्रिश्वारता करते हुए बताया कि मुक्यमंटरी योगी आदे तिनात के दिशा निर्देश पर उर्जा के छेत्र में कारे हो रहा है 2017 से पहले उर्जा के छेत्र में बिजली उत्रप्रदेश के अंदर बहुत ही कम आती थी 2017 के बाद योगी सरकार ने सभी के लिए सामाने रूप से पूरे प्रदेश में विद्धुत आपूर्ती सभी के लिए किया उन्होंने कहा कि उर्जा के छेत्र में जो परिवर्तन हुआ है देश ही नहीं दूसरे देश के लोग भी उत्रप्रदेश में निवीश करना चाहते हैं उनोंने कहा कि उर्जा की छेतर में जो बड़े बदला हुए हैं 12 सितंबर से लेकर 19 सितंबर तक समधान दिवस के रूप में एक सब्ता का भियान चल रहा है जिसमें सभी जी लोग में 33 बटे 11 केवी की उपकेंदर पर उपभुकताओं की सुझाओं सिकायत अपनी समस्याओं को लेकर आ रहे हैं तता अधिकारी उनकी समस्याओं को सुने और वहीं पर उनका समधान किया जाए इस समध में गुरेकपुर नियूस से बात करते हुए उत्तर प्रदेश के उर्जा राजमंत्री एवं वेकलपिक उर्जा विभाग डॉक्टर सोमी इंदर तोमर ने कहा सबसे पहले तो मैं अपने सभी जो समाज का एक मुझे लगता है कि आएना दिखाने का काम करने वाले पर मुख इस्तंब भी है मैं अपने सभी वरिष्ट मीडिया जगर से जूड़े हुए हमारे सभी पत्रकार बंदों का धन्यवाद करते हुए कि आप सभी के माध्यम से पूर्जा के छेतर में जो मानी मुख्यमंत्री पूजी हो गया दितना जी के दिशा निर्देशन में हम लोग काम कर रहे हैं ऐसे कुछ बिंदूों पे बात रखने का उसर मुझे आपके साथ मिला है 2017 से पहले पूर्जा के छेतर में आप लोग देखते होंगे कि बिजली उत्तरप्रदेश के अंदर कितनी आती थी कुछ जिले ऐसे थे जिन जिलो तक वो बिजली सीमित थी लेकिन मैं धन्यवाद देना चाहूँगा उत्तरप्रदेश की जनता का उन देवतुले नागरिकों का जिनके आशिरवाद के कारण 2017 में मानी मुख्यमंत्री पूजी योगा अदितिनाजी के नितरत में सरकार बनी और सरकार ने समान रोप से सभी के लिए पूरे परदेश में विद्धुत आपूरती सभी के लिए समान रोप से रहे ऐसा प्रयास उत्तरप्रदेश सरकार के द्वारा किया गया और मुझे ये बताते हुए खुशी है कि 2017 के बाद उर्जा के छेतर में जो परिवर्तन हुआ आज मुझे ये भी खुशी है कि हमारे देश ही नहीं बाहर के दूसरे देश के लोग भी निवेस करना चाते हैं उत्तरप्रदेश के लिए सभी वहस्ताओं को लेकर उर्जा के छेतर में जो बड़े बदलाव हुए उने लेकर आज हम लोग अभी जो आने का उद्देश है 12 से लेकर 19 सेप्टेमबर तक हम लोगों ने समाधान दिवस के रूप में एक सब्ता पुरा हमारा ये अभियान चल रहा है जिसमें हम लोग जिले जिले में 33 वटक 11 कवी के जो हमारे उपकेंद्र उन पर जाकर जो समस्याएं आ रही है हमारे उपभोगता महाँ पर आ रहे हैं उनके सुझाव हैं सिकायते हैं हमारे सबी भी भाग के अधिकारी उनकी समस्याएं सुनकर उनका वही पर समाधान हो यदि कुछ बड़ी समस्या है तो उसमें समय लग सकता है लेकिन उनका निराकरण हो ये प्रियास हम लोग कर रहे हैं और मुझे खुशी है ये बताते हुए भी कि हम लोग तर्मल के साथ करना सा सोलर एंर्जी पर भी उत्तरप्रदेश बढ़ रहा है देश के सुस्री प्रदानमंथरी मानी मोदी जी की प्रात्त मिक्ता ऊर्जा है कर उर्जा के छेतर में हमेशा नए ने प्रियोग के साथ हम लोग अभी हम लोग कुछ यह हुpt Harald सेक्टर के लोगों से लोग करके हैसे ही आगया भ्यान को चलाने का प्रयाश मों को हुआ कि हमारे जाब वोगताव से मैंने पूछा कि आपको किसी तरह कोई समझ चाँ वैवार तो उन्होंने अपने इसमा सहमति दी कि नहीं वैवार के रूप में अच्छे वैवार से हमारे सा Хooh हो रही है तो मैं इसके लिए धन्मेबाद देना अच्छा हुआ है तो लेकर गोरकपुर में जाइब कुछ पले बीड़ा में यह था कि वह बाद वजे कोई आएगा अधाती या जाती को करूं कि आपका कोई आई रखने तो लगए अभी हम लोग गोरकपुर में भी और गोर जी पे भी अभी नई टर्बाइन जो देश और देश से बाहर भी जहांबर भी विक्सित हुई है हम उन नई टेकनोलोजी के साथ अपने उत्तरप्रदेश को भी जोडने का प्रयास कर रहे हैं सोलर में जो प्रोजेक्ट अभी हम लोगों को गोरकपुर से मिले हैं अभी नेडा विभाग उन पर पूरा अपना प्रोजेक्ट तियार करना और मुझे लगता है जल्दी हम लोग सोलर के चेत्मा आपको गोरकपुर में भी एक अच्छी खुजी की ख़बर आपको देखन है कि किसी घर में कोई चौर चुपा हुआ है उस चौर को पकड़ने के लिए जो परकरिया पूरी करी जाती हो वह इसमें करी जाएगी मेरा निवेदन हम जब भी कोई सुईदा देते हैं जैसे हम लोगोंने अभी आपने देखा होगा ठेली वाले हैं उन लोग के लिए भी हमने दस अजार रुपे दिये रोजगार सुरू करने के लिए जब आपकशे से उसका काम करेंगे तो दस अजार से 20 अजार भी दीये पीजार से 50 अजार भी दीये लिकिन कोई दस अजार रुपे लेने के बाद यदि काम ही न करे तो दस अजार भी चले गए देखे सुईधा देने का उद्देश सिर्फ इतना है कि उस सुईधा को पाकर हम लोग अपना काम ठीक से करें देखे विल जो निसुल की योज़ना में connection देने का था उसके बाद हम लोग यदि उसे कही न कहीं हो उसका मुझे का मिश्यूज करते हैं योगी जी की सरकार में हर कोई अपनी बात रखने के लिए सवतंत्र है उन्नीस बारे हम लोगों ने दिया है यदि किसी को कोई समस्या तो उसके मैसेज भी डाल सकता वापस रेस्पोंस ना है तो फिर हम लोग जब वो मिले था ने मैंने कहा ना मैंने उसके आगे भी कुछ कहा है दिया आपने द्यान दिया मैंने कहा कि यदि हम मिटिंग में हैं तो आपका यदि मैसीज उस पर आ जाएगा ने तो मिश्कोल होगी वापस कोल करें देखे ये सरकार पूरे उत्तर परदेश में भूमा प्याओ की कमर तोडने का काम कर रही है कहीं ऐसा विश्य जो जानकारी में जैसा आपने दिया है वो आया है तो उन पर भी कारवाई हो शहीद रविंदर सिंग की स्मिती में सिविल लाइन स्थित एक नीजी मेरज हॉल में प्रदिभा समारों का आईजन किया गया मुकी अतिती कैसर गंज के सांसत इवं भार्ति कुस्ति संग के रास्ची अध्यक्ष ब्रिजभूशन सरनल सिंग के द्वारा जिले के सभी ब्लोकों से करीब 40 स्कूल से 800 टॉप 10 चातर चातराओं को सम्मानित किया गया जिसके संबन्ध में कैसर गंज के सांसत इवं भार्ति कुस्ति संग के रास्ची अध्यक्ष ब्रजभूशन सरनल सिंग ने बताया कि नेता जी सुभास चनर भोज का नाम नेता जी था लेकिन उत्तर प्रदीश के अंदर जिनके भी नाम नेता जी के रूप में लिये जाते हैं तो वह स्वर्गे रविंद्र सिंग थे स्वर्गे रविंद्र सिंग छात्रों के नीता थे कुरकपुर विश्विद्याले के छात्र छात्राओं ने ही स्वर्गे रविंद्र सिंग को नीता बनाया था उन्होंने बताया कि स्वर्गे रविंद्र सिंग के इसमिती में सभ पर मदन मोहन मालवी प्रोध्योगी की विश्विद्याले के कुलपती प्रोफिसर जय प्रकास पांदे, राजसवा सांसत, डॉक्टर राधा मोहनदास अगरवाल, अंतरास्टी पहलवान, पन्ना लाल यादो, राजेज सिंग, मनीश सिंग, सतीज सिंग, दिनेश सिंग, पाल सिंग, अभिशेख सिंग, राणा प्रताप सिंग, ईश्वेश जन्द जैसवाल, जय प्रकास पासवान, ग्यान बहादूर सिंग, सहित, चातर चात्राएं, उपस्तित रहें, इस संबंद में गुरकपुर नियुस से बात करते वे, कैसर गंज के सांसत, एवं भार्ती कुस्ति संगे के रास्तिय अध्यक्ष ब्रजभूशन सरन सिंग ने कहा प्रसासलिक अभगार्यों को अंकुष लगाने वादे, लोग प्रियर, एच्छात मेता ही नहीं रहें, आध्यक्रूसर सिंगी, मैं इनका अपने दिल से और अपने आज पर किये गए सभी कार्णा को जुटा के हुए, अपने छेत्र के पिकास के लिए संकल्प लिया, और आज इनका लेक्रूसर सिंगे, मैं इनको बढ़ाई कुँदा, कि इनको नहां चला आने के लिए, पबक्ती दने के लिए इन्होंने, नवर्वारों को प्रोस्ताहित करने का भी कांग किया। उपस्तित हो रहे हैं, जिस सक्सियत के स्मित में हम ये समान समागोचा कर रहे हैं। आपका प्लाक बढ़ाट है। कि इन्हों जिक्ता इन्हों हो रहे हैं। पचा आप वो को बढ़ाट नहीं पता है। नवल सेकड़िय आम्णा मुसलीम कर्शिक्तर कर रेक्सित दालेअ seesineeर स्प ब्लाज़ाट सीनियर सेकर्ड़िय। यह आप उनु का प्लाक भी कोई उन पता है। चरगावा, बेरगाट के बच्चे, चलिए, वाँ, भजिनीर के बच्चे, वाँ, इसे बेरोगे हैं, उन्होर के बच्चे, वाँ, बहुत अच्छा, और साजारवा के, वाँ, भाई साज़वाद, और पाली के, बहुत अच्छा, और वो पिपराइट के, पिपराइट के आय है तिकिन जान नहीं पार है दो चार प्लात अगर छोड़ दिया जाए जिसका नाम आपने नहीं दिया वदिकान सुब्लापूर से और गोरपूर महानगर से बड़ी संग्या में आये हुए बच्चों और इस कारिकरम के आयोज़़ उभड़ते ही गोरपूर के उभड़ता हुआ भविस्य है जिस नौजवान के अंदर मैं बहुत छंता देखता हूँ जिसके अंदर समाजने कांग करने की एक आप देखता हूँ उस्सा से लबरेश है जो ऐसा मेरा प्रिय सहयोगी आदित्य पताप सिंजी और उनके समस्त साथी वह उनके पराइब के सम्मानी सदस्यवंदिनों और मीदिया से फदा रहे इसे अंदर पत्रकार रहने…. सुनता था ऐसा कारिकरम और इससे बहुत बड़ा आपरिकरम बहुत ही बड़ा कारिकरम पुरिय प्रदेश में जिसकी एक निसाल अस्कापित की जाती है मानी सांसर जी की सहयोग से गुल्णा और आजपास के हजारों हजार चाक्रों को प्रोसाहिद करने के लिए मानी सांसर जी प्रतिवर्ण सहयोगित करते हैं इस मंच से मैं उनको हाड़ी बधाई देता हूँ उनको आगार पकट करता हूँ तरुडाई को दिशा देना जीवन में सबसे बड़ा सामधित कारे है और आप इसके लिए गधाई के बाद करें हम भी जब आपके उमर के थे तब हमने इनसे भी कुछ बेड़नार ली थे और ज्यादा ना कुछ कहते हुए एक बात कहना चाहता हुए नेता जी सुवास्चर भोस का नाम नेता जी था लेकिन मैंने अपने जीवन में पहली बार रबेंद्र सिंगो नेता जी के रूप में पहली बार मेरे सामे लेगा आज उत्तर प्रदेश के अंदर जिनके भी नाम नेता जी के रूप में ले जाते हैं मैं दावा के साथ कह सकता हूँ कि आजाद भारत में उत्तर प्रदेश में निचुरन अगर किसी का नेता की नाम पढ़ा था तो वो थे स्वर्गिय नवे निश्टिक और ये छात्रों के नेता थे पच्चों के नेता थे किसमें मनाया थे निपो नेता पच्चों के गोरहपुर विस्वर्द्याले के बच्चों ने लखनु विस्वर्द्याले के बच्चों ने ये नेता उपादी बच्चों ने और आज पित्रपक्स का महिना है एक तरीके से हम अपने जो पूर्बज है उनको हम याप करते हैं और हम समझते हैं कि आज का ये सुरूफ जड़ो निश्चित की अगर नेता जी कहीं होंगे देख रहे होंगे तो वातप्रसंद नहूंगे क्योंगे क्यों बच्चों के नेता चीओ अभी आज़ें फुला बच्चा करना मारे जिए जाँ लग भneन gone आरे बरे बल भीको जाए हम सबना अह जब्दा किलो के भी कमा То घस सबसु को बालो तो मेलोो तो जाए लाए लगा से और भी किलो किे नो जाए लग़ववववववववववववववववववव इसे तो बहुत दिनों से मेरा ये कारिक्राम चलता है लेकिन आज पहली बार गोरखपुर के हर बलाक वार और इसकूल वार कालेज वार जो टाप टेन बच्चे थे उनको स्वरगे रभीन सिंग जी के इस्मिर्ती में सम्मानित किया गया है और इसमें तमाम नेता जी के साथ के सबी लोग यहां पर मौझूद थे अब इसेश करके आदित प्रताप के आगू के मेनस से यह कारिकम संपन हुआ है और बड़ा अच्छा लगा बच्चों से मिल करके एक ही संदे से लच्छतें करो गंभीर बनो अपने आप से बात करो अपने समस्चाओं से खुद बात करो निदान कैसे होगा बात करो देश के जिम्मेदार नागिरिक बनो परिवार के लिए जिम्मेदार बनो एक ही बात है घूम करके मुक्य मंत्री एवं कुरिक्षपीट अदीश्वेर योगी आदित इनात ने कहा कि मरियादा पुरुशोत्तम भगवान श्री राम हर परस्तिती में सत्य के प्रती आगरा रखने वाले सनातन धर्म की अटूट आस्ता है उनका जीवन हम सब को नकरात्मक्त से दूर रहकर सत्य की रह पर चलते हुए विशन से विसम परिस्तितियों में संगर्स करने की प्रेरना देता है उनके जीवन दर्शन के माद्यम से समुचे समाज का मार्ग दर्शन करने वाली श्री राम कथा का श्रवन बहुत ही सौब भागी की बात है सीम योगी गोरकनात मंदिर में युकपूरुस प्रमलीन महंत दिगविजयनात जी महराज की तिरपनमी एवं रासंत प्रमलीन महंत अवैदेनात जी महराज की आजवी पुनितिती समारों की उपलक्ष में आयजित सब्त दिवस्तियों श्री राम कथा ग्यानी यग में अं आस्थावान जनता का काम हो ही नहीं सकता आस्था सामोहिक हो तो उसका विशेश पुन्य फल प्राप्त होता है भगवान स्री राम की कथा का हर एक प्रशंग सभी आस्थावानों को याद है फिर भी हम सभी इस कथा के साथ अत्यंत शाहिदेता से जुड़कर उसमें वर्नित हर घटना अपने एदगेद महसूस करते हैं और अंतता सत्य की राह पर चलने की प्रेणा प्राप्त करते हैं उन्होंने कहा कि आजपूरा दीश आस्था एवं सकरात्मक्ता के भावना के साथ प्रभु शेराम के भावे मंदिर निर्मान से चुड़ा हुआ है या पूरी द सत्य की जीत हुई सत्य का आगरा और सत्य के मार्ग पर चलना ही भारत की आस्था है और सनातन धर्म की परंपरा एवं विसेस्ता भी इसी परंपरा के रूप राश्चिपिता महत्मा गांधी ने स्वधीनता आंदोलन में पहली शर्थ रखी थी सत्यागरा सीम योगी ने गदगुरु रामानुजाचारे स्वामी स्विधराचारे जी महराज पीठा धीशवर असरफी भवन अयुध्या ने कराया। करता कि आकरे दिन उन्होंने राम राज जी के सुरूप का वर्डेन करते वे कहा कि रामायन काल के राम राज जी को वर्टमान समय में उत्तर प्रदीश में मुख्यमंटरी योगी आदितिनास साकार कर रहे हैं उनके राज में आम जन प्रशने थे तो दुस्ट वा अपराधी दुखी और भैबीत इस औसर पर अलवर के सांसत महंत बालक नात दिगंबर अखाड़ा अयुध्या के महंत सुरेज दास कालिका मंदिर नए दिल्ली के महंत सुरेंद्र नात नैमी शरन से आहर स्वामी विद् ने गोरकनात मंदिर की प्रधान पुजारी योगी कमलनात कालिबारी के महंत रविंद्र दास समीत बड़ी संख्या में संत जन यजमान वाश्रद धालू उपस्थित रहें प्रभू के प्रति प्रेमाति से अनुराग अधी को होता है उस प्रेमाति से का नाम है परमाभक्ती भक्ती पराभक्ती परमाभक्ती दर्शन के पहले जो प्रभू के प्रति प्रेम है उसका नाम है भक्ती और दर्शन के बाद जो प्रेमाधिक है उसका नाम है पराभक्ति और दर्शन के बाद दर्शन फिर छूट जाएगा हम दूर चले जाएंगे फिर जो प्रभू के प्रतियत्यधिक अनुराग होता है उस अत्यधिक प्रीतियनुराग का नाम है परमाभक्ति प्राता कालीन सक्त्र में भी भगवत सन्निधी में बड़े दिब्वे सुन्दर लाब लेते हैं नेक नेक जलंत विस्यों पराधुनिक जलंत विस्यों पर सुन्दर बिद्वान लोगों के संगोष्ठी में भाषण होते हैं मार्ग दर्षन होते हैं और साइंकाल भी लाब लेते हैं और बाली ने रामदी पर कोई दोस नहीं दिया इसलिए बहुत लोग सभाएं करें अच्छी बात है लेकिन इस प्रसंग में रामजी पर किसी प्रकार का संद विक्ति को विक्त नहीं करना चाहिए साधक के जीवन में धन, वैभव, पद, प्रतिष्ठा, सुक, सम्रद्धी आवे उसके बीच में रहते हुए भी स्वीकार करते हुए भी उसमें बिना लिप्त हुए भक्ती की खोज के लिए आगे बढ़ना चाहिए जैसे हर्मन तलाल जी ने किया अगर धन कमाने की त्रिशना है और ये भाव रहे कि गोरक्षपीट में जब दो महापुण्यात्माओं की पुण्यस्मृति आएगी तो हम भी यजमान बनकर सेठ जी की तरह आनंदन भो करेंगे तब तो महराज यजमानों की तरह आपके द्रब का सदुपयोग हो जाएगा और केवल धन कमाओगे तो चाह होटल में बोथल खुलाने लगी आने वाली पीडिये ऐसे करेगी इसलिए प्रशना सुरसा है हनवान जी एक साधक है इसलिए प्रशना के मुख से निकल करके बाहर आ गए तमोगुन का ही तो सुरूप है ना तंकवादादी इसलिए इनसे सौम्मिता से नहीं बलकि हनुमान जी ने एक घुशा का प्रहार किया जल के अंदर समुद्र में समा गई और हनुमान तलाल जी आगे बढ़ गए बोल ये हनुमान जी महराज के इस है बिवीशन जी को भक्ती है तो युक्ती भी है बिवीशन जी ने कहा कि देखो ओ भाईया ये आपके सत्रुराम का नाम नहीं है बोले फिर आपके रावन नाम का पहला ख्षर्रा ले लिया और भाभी मंदोदरी के नाम का पहला ख्षर्मा ले लिया दोनों को जोड़ दिया राम हो गे और प्रसन्न हो करेके हनुमान तलाल जी सोचे अब तो हमारा काम पूरा हो जाएगा लेकिन भीविशन जी की बिनम्रता देखिए कहते हैं आप चिंता मत करो हनमान तलाल जी भीशन जी कहते हैं आप चिंता मत करिए आप तो प्रभू के बहुत बड़े भगते हैं मैं कितना छोटा हूँ कितना देन ने भाव लेकिन ये भाव नहीं हनुमान जी कहते हैं प्राता काल कोई मेरा नाम ले ले तो राम जी कि भक्ती से इतना प्रभाव है कि उस दिन किसी कारे में उसको हार नहीं मिलती, विजय ही विजय मिलती सारी युक्ति भी इशन जी ने बताया हनमान जी ने पता लगाया इस रामचरित मानस में और बालमी की जी ने हनमान जी को जब असो कुबाटिका में पहुँचाया हनमान जी कहते हैं कि रावन निश्चित महात्मा है महात्मा भी कहते हैं इन जानकी जी को प्रभुराम से दूर करके अभी भी रावन जीवित है, इसका मतलब एफ पुण्यमान है, नहीं तो कब का इसका उध्धार कर दिये होते प्रभुराम। इसका मतलब एफ पुण्यमान है, नहीं तो कब कर दिये होते प्रभुराम। और प्रभु चरणों में निवेदन किया, सर्व लोक सरण्य होने के कारण, प्राम जी की सरण में मैं भी आया हूँ, निवेदन कर दीजिए प्रभु को, रोक दिया लोगों ने। सुग्रीव जी गए, प्रभु ने कापात कालीन वैठक बुलाई, सबसे परामर्श लिया, किसी ने का सत्रों का ब्राता इसको पकड़ कर बंदी बनाओ, पीट पीट कर वहां के बारे में पूँचो। किसी ने का इसको पास में रखना ठीक नहीं, किसी ने का इसको एकान्त में रख दो। सर्व समर्थ सरवग्य प्रभुराम ने सुग्रीव जी से पूचा आपका क्या मत्र है सुग्रीव जी ने कहा प्रभु मेरे समझ से इस पर विश्वास करना ठीक नहीं बिपत्ती में रामन को छोण कर जो विभीशन आया आप सरण में लिए तो इसको छोणने में क्या देर लगेगी तब राम जी कहते हैं सुग्रीव जी दुनिया में सभी भाई भरत जैसे नहीं होते आप ही तो वही हैं जो कहे थे जब तक बाली का बद न कर देंगे मुझे सुखना मिलेगा आप भी तो हैं आपके ही तो भाई थे ना बाली तुमने बद कराया न इसलिए दुनिया में सभी भाई भरत जैसे नहीं होते और मेरा जैसा पुत्र भी सब नहीं होते अब तो सुग्रीव जी को थोड़ा दुख हो गया सही कहा प्रभू ने यही प्रभू का बेवहार है कि एक खण में प्रभू गहन से गहन बात कहते हैं और अगले खण में ऐसी बात करेंगे कि सब प्रसन्न हो जाएंगे प्रभू ने कहा और आप जैसा कोई सुभचिन तक नहीं होगा दुनिया में कितनी सुन्दर आपने बात कही तुरंत सुग्रिव जी प्रशन्न हो गए तब हनमान जी से राम जी ने पूछा तुम्हारा क्या मत है हनमान जी ने एक बड़ी प्यारी बात कही आपको कुछ परामर्ष देना सूरी को दीपक दिखाना है मेरे समझ से प्रभू इतने दिनों से रामन में दुष्टता देखते हुए दुर्गुणों को देखते हुए और आपके सद्गुणों को सुनते हुए अनभो करते हुए बिभीशन जी रामन का त्याग कर आपकी सरण में आया है इसलिए विवीशन को स्वीकार करने में कोई दोश नहीं है दूसरी बात सव अपरादियों में अगर एक अपरादी छूट जाए दंड से तूतना दोश नहीं लेकिन एक निर्दोस विक्ति को अगर दंड मिल जाए तो मेरी समझते बहुत बड़ा दोस होगा आपके प्रतिशद्धा भक्ती भाव से आया हो समर्पन भाव से आया हो निर्दोस विवीशन और अगर इसको ठुगरा देंगे तो इसको कितना कष्ट होगा तब सब का मंत्रना सुन करके प्रभुराम अपनी मंतब्विको बताते हैं ये है हमारे प्रभुराम की उदारता ये है हमारी संस्कृती मेरी सरण में आया है ना सम्मान पुर्वक उसको ले आओ ये तो बिभीशन है अगर रावन भी सरण में आया हो निश्चल भाव से तो उसके लिए भी मेरा द्वार खुला हुआ है सरणागत रख्षक कारण मैं इस भूतल में अवतार थरूँ श्रीराम कहे सो ग्रीव सुनो सरणागत त्याग मैं कभी न करूँ सरणागत रख्षक कारण मैं कभी न करूँ उसमें तो दोस हजारों है उसमें तो दोस हजारों है पर मैं निचचित में बेंद्र सरकार की राम जी की उद्गोषना थी त्रेता युग में अभय कर देंगे ऐसे ही लोगों को कितनी कठिनाईया महसूस होती थी लेकिन माराज जी के आगमन से और जब से हमारे उत्तर प्रदेश को आपने समाला तब से उत्तम प्रदेश बन गया है हर चीज में उत्तम आज लोग पूरे उत्तर प्रदेश के पूरे कोने में कई 24 गंटे में में बेन बेटियां जा सकती है ब्यापारी वर्ग जा सकते है पहले कितनी दिक्कते होती थी हर एक बिजली को लेकर सभाई को लेकर मार्ग को लेकर आज सम्मेश माराज जी ने उत्तम प्रदेश बना दिया है और ये सब आप सब के संगठीत हो करके आपके मनो भाव का एप परिणाम है माराज जी आप सब की सेवा के लिए जनता जनारतन की सेवा के लिए अहर निश्प प्रियास करते हैं रात दिन जैसे राम जी का कारिय था ना रक्षिता जीव लोकस्य स्वजनस्य परिरक्षिता पहले राम जी प्रजा का ध्यान रखते हैं भोख लगी हो भोजन नहीं करते प्यास लगी हो पानी नहीं पीते वही सद्गुन माराज जी में हैं पहले आपका ध्यान रखते हैं, फिर बाद में अपनों का ध्यान, और फिर अंत में अपना ध्यान रखते हैं, ऐसे सुब्यवस्था नहीं चलती, इसके लिए बड़ा त्याग करना पड़ता है, इसके लिए तप करना पड़ता है, और वही त्याग तप महराजी में हम लोग देखते हैं महाराजी से सुबिछ चर्चा हो रही थी तिरपन वर्ष पहले महाराजी की पुन्यती थी पुन्यती थी महापुरुषों की इसलिए मनाई जाती जन्मती थी नहीं मनाती कोई वर्थडे नहीं मनाती पुन्यती थी इसलिए क्योंकि जिन महापुरुषों ने मांत श्त्रीब दिख भिजेनाज जी महराज जो युग पुरुष थे युग पुरुष क्यों कहा जाता है महराज जी जैसे सिक्षा चिकित्सा और सनातन धर्म राम मंदिर गव सेवा इन सब के लिए जो विस्त्रित कारी किया है राष्ट संथ हमारे भारत देश का गौरव है जिसमें शेराम जी से सत्य नयाय में चलने से परस पर प्रेम सवहार्द से समाज एक जुट हो करके रहे इसके लिए जिन्होंने अपने पूरे जीवन को आहुती दी है ऐसे महापुरुश की हम लोग पुन्यति थी मना रहे हैं आठमी पुन्यति थी और हमें तो महराज जैसा लगता है कि चाहे पुझ श्री गंभिर नाथ जी महराज हो चाहे बड़े महराज जी हो उनमें जितने गुण थे उन सारे गुण हमारे महराजी में एक साथ विराजमान हो गए जैसे आकास की उपमा आकास से ही दी जा सकती है आकास कैसा है? आकास जैसा समुद्र कैसा है? समुद्र जैसे वेसे राम रामन युद्ध कैसा था? बुले राम रामन युद्ध जैसा कोई दूसरा धर्ती में उद्ध नहीं हुआ अनेक प्रकार के माया का आस्रे माया भी राक्षश होने लिया लेकिन सत्य ने आए धर्म के सामने टिकते नहीं एक दिन तो युद्ध में माया मई जानकी बनाकर रामण ने रामजी को भेज दिया सिर काट कर रामजी विथिद दुखी हो गए बोले अब तो मैं प्रान त्याग दूँगा आप सुग्रीव जी लोड़ जाईए भीषण जी लोड़ जाईए तब भीषण जी ने समझाया राग होए तो माया मही मूर्ती को काट करके आपके पास भेजा गए छदम युद्ध करते हैं राग्षास और जब युद्ध में पराजित होने लगा रामण तो फिर एक दिन माया कास्त्रे लिया रामजी का माया में पुतला बना करके और युद्ध में जमीन में रख दिया और कहा जानकी को उपर बिमान पुस्पक में बैठा करके दिखाओ कि अब तो तुमारा स्वामी नहीं रहा अब तु मेरी बात मानो जानकी जी पुस्पक बिमान में बैठ कर जब त्रिजटा के साथ गई देखा जानकी जी उपर से नीचे कूद कर प्राण त्यागने लगी तब त्रिजटा ने समझाया लंका में दो राक्षसी हैं जो जानकी जी का बहुत हित साधन करती है राक्षस होते वे भी बड़ी सात्विक हैं एक तो त्रिजटा और एक सर्मा सर्मा वीशन जी के दोनों संबंद में तो त्रिजटा ने कहा नहीं नहीं देवी तुम प्राण मत्यागो क्योंकि पुस्पख भी में बिमान की विसेशता है कि जिसका पती जीवित ना हो उसको लेकर ये बिमान नहीं चलता है ये बिमान चल रहा है इसका मतलब तुम्हारा पती राम जीवित है तब जानकी जी के प्राण बचे हरमान जी ने हजारों राक्षसों का उद्धार किया सुग्रीव जी ने किया नल नील ने किया अंगद जी ने किया और जिस समय कुम्ब करनाया भेंकर रूप लेकर के हजारों को पेर के नीते कुचल देता कईयों को हाथ से मसल देता कई नाक से अंदर जाते पेट में और पेट से मुख से निकल कर बाहर आ जाते तब प्रभुराम अपने प्रजंड धनुस को उठाया है दिसाएं डगमगाने लगी प्रत्वी कापने लगी देवता हा प्रसन्न चित्त तो हैं लेकिन घबडा हठ है प्रभुराम ने अपने अमोगवान से कुम्बकर्ण के सरीर को छलनी किया और बड़ी चीतकार करता कुम्बकरण जमीन में धरासाई हो पड़ा देवतावने पुस्पों की वरिष्टी के मेगनाद बहुत बलवान था कुम्बकरण और रामन से भी बलवान था क्योंकि ब्रम्हास्त्र रामन के पास नहीं था कुम्बकरण के पास नहीं मेगनाद के पास था बहुत भेंकर युद्धुबा कई बार मया कास्त्रे लिया लेकिन सब कुछ दूर करते हुए आज लखनलाल जी ने अपने प्रचंड बान को प्रणाम कर प्रतिज्ञा की है कि मेरे प्रभराम यदि सत्यनिष्ठ है धर्मनिष्ठ है युद्ध में कभी पीछे पीठ नहीं दिखाए और तसरत पुत्र राम है सरैनम जही रामनिम तो हे बान तुम जाकर इस में गनाद का बद कर दो प्रभु की प्रतिज्ञा की है जैसे प्रतिज्ञा सुनकर बान चला है दिशाएं डख्मगाने लगी हैं देवताओं में हाकार मच गया है समुद्र में जुआर भाटा गया है सूर्य अस्त को प्राप्त होने लगे हैं लेकिन उबान आया है और मेगनाद के सिर को धड़ से काट कर अलग कर दिया देवताओं ने पुस्मों की व्रिष्ट की अगस्त जी के द्वारा दिया हुआ ब्रह्म सर समस्त आस्तिक जनों की प्रार्थना मनो कामना आशुरी प्रवर्ति पर विजय पाने के लिए जब प्रवराम आगे बढ़े और अपने दिव्य सर को प्रियोग किया तो राक्षस रामन जोर से राम नाम लेता हुआ धरासाई होकर गिर पड़ा देवताओं ने पुस्मों की ब्रिष्ट की जैकारा लगाया बोल ये राग्यवेंद्र सरकार की जै ये तो राम जी का प्रचंड सरूप है आशरी लोगों को दमन करने का और हरदय कैसा है शणम रामो बिमना बभुवा बिवी शण जी जब दुखी हो गए रामन के बदपर तो दो शण के लिए राम जी भी बड़े दुखी हो गए बिमना बभुवा बिक्षिप्ट जैसे हो गए ये प्रभु का सुभाव दोनों प्रतीत होता है जानिकी जी को हर्मान जी ने संदेश दिया है सभी जितने सखा थे सेवक थे सब पुस्पक बिमान पर बैट कर प्रभुराम के साथ अयोध्या पदार पन करते हैं इंद्र आये सेवा के लिए प्रभु ने का हमारे सभी सेवकों को प्रेमियों को मित्र जनों को सारे वस्त्रा भूशन अलंकर प्रदान करो जानिकी जी को लेकर प्रभुराम केते हैं समद्र है जहां मैंने तेरे लिए सेतु का निर्बान किया यही पंचवटी विराजोगी बोले नहीं प्रभो देखो चित्रकूट प्रियाग देखो एयोध्या एक रात्री औसिष्ट थी चौदा वरश में प्रियाग में विबान उतरा हनमान जी को प्रभो ने भेजा जाओ भरत को संदेश तो अगर उसका मन लग गया हो तो मैं वापस बन में जाओंगा लेकिन अनमान जी ने जब देखा कि भरतलाल तो एक तरफ अभिशेक की तयारी एक तरफ चिता की तयारी रागहो आएंगे तो कल अभिशेक करूंगा राजा बनाकर कृतार्थ होंगा और इस भाव को सुनते ही प्रातहकाल प्रभुराम अयुद्या पधारे समस्त नर्नारियों के मुख में की ही बात है राम राजा बने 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 बिमान उतरा भरतलाल चरणों में पड़े आपका में देवता मिलकर देवराज इंद्र का राज्या विशेक करते हैं वेसे रिशी मुनियों के साथ में सात्पिक जनों के साथ में मिलकर के मंत्रों चारण करते हुए रागवेंद्र सरकार को राज तिलकर राजगादी में बिराजमान किया है समस्त देवताओं ने कुस्पों की वरिष्टी की जैकारा लगाया बोल ये राजाधि राज रागवेंद्र सरकार की मेरे राम के दिब्व गुणों का लाभ पूरी प्रजा को मिले एक न एक दिन ऐसा समय आएगा जब हम प्रभू राम से प्रार्थना करते हैं समस्त उस्परम चेतना से प्रार्थना करते हैं व्यासपीट से प्रार्थना करते हैं कि हमारे महराज जी के दिब गुणों का लाब अभी केवल उत्तर प्रदेश के लोग प्राप्त कर रहे हैं लेकिन संपूरन भारत वासी लोग आपके दिब गुणों का आपकी उदारता का आपकी सहजता का, सरलता का राज की जो गुणों होने चाहिए सारी जन्ता को सुखी होने का वो समस्त आपके गुणों का लाब पुरा देश मारा प्राप्त करे यही अम प्रभु से प्रार्थना करते हैं मंगल कामना करते हैं आप सब ने बहुत प्रेम से कथा सुनी आप सब के लिए प्रभु चरणों में भगती प्रीति के लिए प्रार्थना करते हैं और अपनी साद दिन की भगवत कथा राम कथा को महापुरुशद्दय के पुन्न चरणों में समर्पित करते हैं क्योंकि उन्होंने जो संत समाज के लिए भारती लोगों के लिए सनातन हिंदु धर्म के लिए जन जन के लिए जो उन्होंने त्याग किया है तप किया है मार्ग दर्शन किया है युगों युगों तक हम सब उनके रिनी रहेंगे लेकिन कुछ थोड़ा बहुत ये प्रतिवर्शी सीली आयुजन किया जाता है कि कुछ कर्तग अगिता महरास्त्री को हम लोग समरपित कर सके दो बार प्रभू का पावन नाम नाम इसमरण करते हुए फिर बाड़ी को विश्राम राम में राजा राम में राजा राम राम पुलिये राघ्वेंद्र शरकार की, हनमान जी महाराज की, पुण्य स्मृती समारोह की, गोरक्ष पीठ की, राजा धिराज महराजस्त्री की, भक्त्य और भगमान की, आज के आनन्द की, जय जय सीतारा और अब बिना गोरक्ष पीठा धिश्तर परमपुज्य महराजस्त्री, जो हमारे मार्गदर्शक हैं, हमारे संबाहक हैं, हमारे संदेश्वाहक हैं, हमारे लिए जीवन का पथ प्रदर्शित करते हैं, जीवन को आलोकित करते हैं, विभिन आयामों से हमें मार्गदर्शन दे परम्पुजी गुरक्ष पीठाधी स्वर स्रध्य महरास्त्री का आशिरवाद प्राप्त होगा, मैं मानने मुख्य मंत्रे उत्तरपदेश और अपने परम्पुजी गुरक्ष पीठाधी स्वर स्रध्य महरास्त्री से विनम्र प्राथना करता हूं कि हम सब को अपना साफ्ताइक साथानजली समारो के साफ्ताइक से राम कथा ग्यानिवग्य के विराम के आज के सकारिकरम में ग्यासपीट पर विराजमान जगत गुरो रामनोजाचारिय पोजश्वामे स्रिधराचारेजी महराज सभी पूज्य संदचन सरधालु जन बिगत एक सप्ता से आप सब ने मर्यादा प्रशोत्तम भगवान से राम की स्पावन कथा का सरवन यहाँ पर किया इसका आनंद भी लिया और इसे ग्यान वरधन भी किया है प्राज कथा का विश्तराम है मैं इस उसर पर आप सब के प्रती हिरदे से प्रश्तराम के से चड़ों में यही प्राठना करता हूँ कि कथा आप सब के लिए फलदाई हो आपके जीवन को मंगल में करे आपके परवारिक जीवन को आपके सामाजिक जीवन को मंगल में बनाए इस विश्वास के साथ आज एक कारिक्रम यहाँ पर समारोप की बोक्योर बढ़ रहा है हम सब जानते हैं भारत की सनातन धर्म की परंपरा में राम के बिगर भारत की सनातन आस्तावान जनता का कोई काम होई नहीं सकता आस्ता जब सामुक रूप से आगे वड़ती है तो उसका पूर्ण फल भी प्राप्त होता है कथा ब्यास से पोज्य स्वामी जी ने बड़ी ही रोचक भासा में सहज और सरलता के साथ शेराम कथा कावाचन किया है आप सब ने सुना और कथा के पीछे का मर्म भी सब वेक्ति हर सरदालो जानता है मझे लगता कोई भारतिय ऐसा नहीं होगा कि इस प्रसंग के बाद अब क्या होने जा रहा है इस प्रसंग के बाद अब क्या होगा हर एक प्रसंग उसको मालूम है लेकिन मर्यादा प्रसंग भगवान सिर राम की पावन कथा है तो उस कथा के साथ हम सब की आत्मेता इस रूप में जुड़ी होती है कि ऐसे लगता है जो भगवान राम की जीवन में घटित हुआ वह हम सब की इर्दगिर्द घटित होने वाले घटना से मेल खाती है और मानो रूप में भगवान का ये रूप हमें चनौतियों से जूजने की कैसे पेड़ना परदान करता है बिपरीत परस्तितियों में कारे करने के लिए आगे बढ़ने के लिए कैसे प्रेड़ित करता है ये बहुत सारी पेड़नाएं उन सभी प्रसंगों के माद्यम से हम सब को प्राप्त होती है और ये दो भगवान की प्रम्पिता प्रमेश्वर के साकसात कता है जो मानुवी रूप में हम सब को सुनने का एक सोभागे प्राप्त होता है हम राम कस्मन करेंगे, राम की कथा का सर्वन करेंगे तो सुब ही सुब होगा जब भी हम नकारत्मक दिसा में सोचेंगे तो हमारी सोच अगर नकारत्मक होगी तो प्रिणाम सकारात्मक नहीं हो सकते प्रिणाम सकारात्मक लाने के लिए हमें सुप सोचना भी पड़ेगा सकारात्मक सोच को बनाना भी पड़ेगा और ये हमारे ब्रिक्तिकत जीवन में भी हमारे समाजिक जीवन में भी सदियों घटित होता है भग्मार राम की स्पावन कथा कानंद विगत एक सबता से आप सबने लिया पुरा देश से राम जन्म हुई पर भग्मार राम के भब्यमंदिर निरुमार के लिए किस प्रकार की आस्ता के सा जुड़ावाता यह देश और दुनिया के लिए एक कौतुल कब इसे था पुरी दुनिया देख रही थे कि वास्तों में भग्मान राम का जन्म कब हुआ हम सास्त्रे प्रमानों से उसे प्रमानित करते हैं लेकिन आज के इत्यासकार उस गर्णा को करने में उतना सफल नहीं हो पा रहे थे पास चाते थ्यासकार तो उसके बारे में कोई जैनकरी रखते ही नहीं थे क्योंकि उसके साथ उन्होंने एक मिफक जोडने का परियास किया लेकिन अंटता सत्य की जीत होती है अयोद्यामे भगवार राम कब भब्य मंदिर के निरमान भारत की आस्ता के सम्मान को ही प्रिबर्सित करता है और यही है भारत की आस्था यही है भारत का सनातन धर्म जो सत्य के मार्ग का हमेशा अगरही रहा है और इसलिए राश्ट पिता महात्मा गांधी ने भी आजादी के आंदोलन की पहली सर्थ रखीती सत्यागरह यही सनातन धर्म का मूल है हम सब उसके साथ जुड़े वे हैं बगवान की इस पावन कथा को सुनने का सुभाग गए एक सर्था तक आप सब को प्राप्त हुआ है मैं इसके लिए आप सभी सरधाल जनों की ओर से कथा ब्यासपर बिराजमान जगदगुरु रामानुजाचारे स्वामी सुरिधाचारे जी महराज का फिर्दे से कृतकिता ग्यापित करता हूँ फिर्दे से उने आप सभी सरधाल जनों की ओर से साथ उफाद भी उनकी प्रती बेक्ते करता हूँ उनके साथ इस कथा को रोचक बनाने के लिए आयुदे धाम से ही जो पधारे उनके साथ में तमाम कलाकार भी थे जिन लोगों ने यहाँ पर इस पूरी कथा को रोचक बनाने में बाद्दे अंतरों के साथ और सौस्वर गायन के माध्यम से भी इस कथा को और भी रोचक बनाने में अपना योगदान किया उन सब को भी मैं हिरदे से इस आउसर पर धन्यबाद देता हूँ आयुजन समिती से जुड़े वे जितने भी हमारे पदादिकारी है और यचमान गण हैं सरधालुजन हैं विवस्ता से जुड़े वे जितने भी यहां कि इस आयुजन समिती और व्यवस्ता से जुड़े भी सदस्यगण हैं उन सब को भी हर्दैसे मैं धन्यबाद देता हूँ कि एक सब्ता तक इस पावन कथा और इस धार्मिक आयुजन के समाध्यम से समाज की मन में सनमार्ग पर चलने की एक नई पिर्णा प्रदान करने का एक आउसर इस प्रकार के धार्मिक आयुजन हमें सदेव प्रदान करते हैं मैं इसके लिए उन सब को भी हर्दैसे धन्यबाद देते हुए इस पावन कथा के आयुजन कालाब और इसकी सिद्धी आप सब को प्राप्त हो अगवान गोरक सनाज्ये से भी परियादा पुसतम अगवान स्री राम से भी यही प्रार्दना करते हुए अपनी बाने को यही पर बिराम देता हुँ जै जै स्री राम कावत ब्रह्मा दिख मुदी घिर काल भी ध gi तै क्यार की सारत सुक्सं कादिशे से अरुसारत परिनि पवन सुसत की रभी यही प्राप्त अगवान देत рам देति गे लाम चावत वेद पुराण अस्तिदत शाओ सालित ललित से अपीवी चावत सत्तत संत भवानी अरुगन सांपाओ पोट ने जारी ज्यास यादि कभी पत पीदि गुभग सिकार बोट्य जुमते के लग रोग अल्मूरिय अवी कि अर्धिक्य ग्रहनाम अस्तव प्रक्षाल्या अस्ते पुषपांज्यम वैराध्यम पारमेष्ठ्यम राध्यम महाराध्यम आधिपत्यम अयम समंत पर्याई स्याता अपरमेश्वरा मंत्र पुषपांजलिम अब वक्त चला एक छोटी से ब्रेक का ब्रेक पी जाने से पहले एक नजर सुर्खियों पर दो दिवसी दोरे पर अपने ग्रेजन पत पहुँचे उत्तर प्रदीश के मुख्यम अधितनात विविन कारेकरम में हुए शामिल गुरकनात मंदिर में करेंगे रात्य विश्राम योगपुरुस ब्रमलीन महांत दिग विजयनात की तिरपनवी पुने तिथी पर शरधांजले समारों में गुरक्ष्वीठ अदीश्विर एवं मुख्यमंत्रियोगी आदितनात ने प्रस्तूत की अपनी भाव अभिविक्ती कहा विरासत के प्रती कृत गिता का भाव सनातन धर्म संस्कृती की है विशेस्ता जड़ चेतन के बेहतर समन्वे से चलता है जीवन मंगलवार को स्टेफ उत्र प्रदेश की गुरकपूर फील लिकाई ने रेलवे भाती बोर्ट दोरा आयूजेत ग्रूप डी की ऑनलाइन पत्यों की परिक्षों में नकल करने वाले संगठित सौलवर गैंग के चार सक्रे सदस्चे को किया गरफतार भीजा जील प्रदेश की उर्जा राजमंत्री इवं वेकलपिक उर्जा विवाग डॉक्टर सोमेंद्र तोमर मीडिया से हुए रूबुरू कहा योगी सरकार में हुआ है व्यापक परिवर्तन सभी जीलों में 12 सितंबर से लेकर 19 सितंबर तक चल रहा है एक सब्ता का समधान अभियान शहीद रविंदु सिंग की स्मिति में प्रतिभा समान समारों का किया गया आयोजन कैसर गंज के सांसत एवं भारती कुष्टी संग के रास्ची अध्यक्ष ब्रजभूशन शरन सिंग ने जिले के सभी ब्लॉकों से करीब 800 टॉप 10 छात्र छात्राओं को किया समानित छात् तै करो लक्ष बनो गंभीर अपने आप से करो बात की कैसे करे अपनी समस्या का निदान बनो देश का जिम्मेदार नाग्रेक युगपुरुष ब्रमलीन महंत दिग्वजे नात और राश्ची संतर ब्रमलीन महंत अवैदे नात की पुनिस्मृती में संगीत मैश्री राम कथा ज्यान यग का हुआ विश्राम मुख्य मंत्री एवं कुरिक्ष पीठ दीश्वेर योगी आदित नात ने कहा सत्या ग्रही सनातन धर्म की अटूट आस्था है प्रभू श्री राम सकरात्मक्ता के साथ सत्य की राव पर चलने की प्रेणा देती है श्री राम कथा गुरिकपूर की पहले हाई-टेक हेल्थ एटियम का पुद्वार को शुभारम करेंगे सीम योगी शुरुआती चरेंड में जन्पद में लगेंगे पांच हेल्थ एटियम महज एक सेंपल में हो सकेगी उनसट चाथें दो शातिर वहन चूर मनीश रावत और काशिम को रामगरताल थाने के पुलिस ने किया ग्रिफतार एक मोटर स्टाइकल वा एक स्कूटी किया बरामत पीचा जील और गुरःपूर फुटबॉल एसोसेशन के तत्वावधान में चल रहे गुरःपूर फुटबॉल लिग प्रतियोगिता के छटवे दिन गौतम स्पोर्टिंग ने केंडरे विज्द्याले नमबर एक को दो सुने से हराकर किया अंक हासिल फुटबॉल एसोसेशन के जिल मुक्यमंट्री योगी आदितनात बुद्वार शाम चार बजे गुरःपूर के पहले हेल्थ एटियम का शुभारम करेंगे या हेल्थ एटियम चरगावा सामुदाइक स्वास्तिकेंद्र CSC में लगाया जा रहा है इस औसर पर मुक्यमंट्री एक जन सभा को भी संबोधि करेंगे योगी सरकार आमजन को बेहतरिन चिकिसा एवं इस से संबंद जाच की सुवधाय देने के लिए सरकारी अस्पतालों को युद्ध अस्तर पर हाइटिक बना रही है इसे सलसले में नई पहल है हेल्थ एटियम की स्थापना गुरःपूर के 23 सरकारी अस्पतालों मे हेल्थ एटियम अस्थापित करने की कारियोजना तयार की गई है इसमें जिला अस्पताल महिला अस्पताल के अलावा 21 सी सी पियस सी शामिल है हेल्थ एटियम के माध्यम से एक नमूने से मरीज की 69 जाचे हो सकेंगी इस दोरान गंभी बिमारियों का पता लग सकेगा हेल्थ एटियम के जरीए शरीर की स्कृनिंग होगी इसमें ब्लड पेसर सुगर वजन लंबाई शरीर का तापमान शरीर में ऑक्सिजन की मात्रा बॉड़ी मास इंडेक्स मेटाबॉलिक रेट बॉड़ी फैट डिहाइड्रेशन पल्स रेट मसल मास आधी की जाच करा सकें इसमें पैथोलोजी टेस्ट भी हो सकेंगे जिसमें ग्लूकोस हीमोग्लोबिन लिपिट प्रोफाइल की जाच भी हो सकेंगी भविश्य में इसके जरीए डेंगू मलेरिया चिकन गुनिया यूरीन टेस्ट गर्भावस्ता जाच टाइफाइड एचाइवी एसीजी टी एल सी जैसी जाचे हो सकेंगी सी एसी चरगावा के बाद सरदार नगर जंगल कोडिया उर्वा और कोडी राम के स्वासर के इन रूपर हेल्थ एचेम लगाए जाएंगे रामगरताल थाने की पुलिस ने दो शातिर वहांच चोरों को ग्रिफतार किया है जिसके संबंध में र धाना रामगरताल जंपत गोरकपूर दूसरा काशिम पुतरशान मुहम्मध निवासि घंटागर मुरबा गली धाना राजगर जंपत गोरकपूर के रूप में हुई है जिनके पास से चोरी की एक मोटर साइकल वा एक स्कूटी को बरामत किया गया है रामगरताल धाना प्रभारी ने बताया कि अब्युक्तों के उपर धाने में मुकदन पंजिकृत कर जेल फेज दिया गया है ग्रफतार करने वाली पलिस टीम में रामगरताल थाना प्रभारी कल्यान सिंग सागर, आजाद चौक चौकी प्रभारी बबलु कुमार, आजाद नगर चौकी प्रभारी प्रशुत्तम आनन्द सिंग, कॉंस्टेबल विनित सिंग, सुरेंड वर्मा, प्रिवीन कुमार, गुरिखपूर फुटबॉल एसोसेशन के तत्वावधान में सेंटर ड्यूज महाविद्याले के खेल मैदान पर चल रहे गुरिखपूर फुटबॉल लिग प्रतियुगता के चटवे दिन गौतम स्पोर्टिंग पूल डी में गौतम स्पोर्टिंग वाकेंडरी विद्याल नमबर एक के बीच फुटबॉल मैच खेला गया आपको बता दे कि पहला मैच गौतम स्पोर्टिंग वक केंडरी विद्याले नमबर एक के मद्दे खेला गया मैच के प्रारंबिके तीसरे और पांच्वे मिनट में अविशेक और विशाल ने तबर तोल गोल करके गौतम मत दिखेला गया मैच प्रारंबिके 24 मिनट में चंद्रकेतु ने पहला गोल करके अपनी टीम एनफस चरगावा को एक सुने से बढ़त दिला दी परन्तु यह बढ़त जादा समय तक बनाना रह सेका 26 मिनट में बास गाओं के रितिक सिंग ने बराबरी का गोल करके स्कोर एक एक कर दिया अंत में दोनों टीमें एक एक गोल की बराबरी पर छूटी इस मैच के निर्णायक वीके 24 अमरनात रहमत वाविकास रहे इस औसर पर गुरेखपुर फुटबॉल संग के उपाध्यक्ष उपेंद्र मनित्र पाठी एनपी गौर्ड हमजा खान अश्वनी संजेश शाहनी गौतम सरकार शहित अन्ने लोग उपस्तित रहें इस सम्मन में गौरेखपुर न्यूस से बात करते हुए गौरेखपुर फुटबॉल एस्सेशेशन के जिला सचिव हमजा खान ने कहा का जिले का फ्जिन अजा खान ने कर दूआठी करद ने कर दो दोक्तित नेका हमजाल एसी अजाएम् वाहब Rs.увAy किसाल को किसाल किसाल को गौतम स्पोर्टिंग और केंडरी विद्याला1 जो सन्ट्रिवींज कारणियें है सन्ट्रिवीज माविद्याला ग्राउन्ट पे जिसमें गौतम स्पोर्टिंग की टीम मध्यांतर के पूर्ट 2.0 से आगे थी और तीसरे मिनट पे ही उनके खिलाड़ी अभिशेक ने गोल किया और फिर पांचवे मिनट पे उनका खिलाड़ी विशाल कुमार गुप्ता ने गोल किया मध्यांतर तक वो टीम 20 से आगे थी और उसके मध्यांतर के बाद फिर आपके समक्ष ये मैच खिला जा रहा है दोनों से उनके आगे बनाये हुए गौतमी स्पोटिंगी टीम और इसके तुरण बाद गुरुप सी का मैच होना है मास गाओं, टाउन कलब मास गाओं और स्टार कलब भगवानपूर के बीच ये दोनों टीमें रूरा ले रही हैं लेकिन फुटबाल है हम बहुत अच्छा है वो दोनों टीमें अभी मैच आपके समक्ष खिला जाना है गोरकपूर न्यूज में आज के लिए बस इतना ही जाने से पहले एक नजर सुर्कियों पर गोरकपूर न्यूज के सरप्रायो जख है मठकू मंगलम टावर बोलगर गोरकपूर दो दिवसी दोरे पर अपने ग्रेजिन पर पहुचे उत्तरप्रदीश के मुख्यमंटरी योगी आदितनात विभिन कारेक्रम में हुए शामिल गोरकपूर नात मंदिर में करेंगे रात्री विश्राम योगपूरुस ब्रमलीन महांत दिग्विजानात की तिरपन्वी पुनितिथी पर शर्धांजले समारों में गोरकश्मीठ अदिश्विर एवं मुख्यमंटरी योगी आदितनात ने प्रस्तूत की अपनी भाव अभिविक्ती कहा विरासत के प्रती कृताग्यता का भाव सनातन धर्म संस्कृती की है विशेस्ता जरचीतन के बेहतर समन्वे से चलता है जीवन मंगलवार को स्टेफ उत्रप्रदेश की गोरकपूर फील लिकाई ने रेलवे भाती बोर्ट द्वारा आयूजेत ग्रूप डी की ऑनलाइन प्रत्यों की परिक्षाँ में नकल करने वाले संगठित सौलवर गैंग के चार सक्रे सदस्य को किया ग्रफतार भीजा जील प्रदेश की उर्जार राज्यमंत्री एवं वेकलपिक उर्जाविवाग डॉक्टर सोमेंद्र तोमर मीडिया से हुए रूबुरू कहा योगी सरकार में हुआ है व्यापक परिवर्तन सभी जीलों में 12 सितंबर से लेकर 19 सितंबर तक चल रहा है एक सप्ता का समधान अभियान शहीद रविंदु सिंग की समिती में प्रतिभा समान समारों का किया गया आयवजन कैसर गंज के सांसत एवं भारती कुष्टी संग के रास्ची अध्यक्ष ब्रजभूशन शरन सिंग ने जिले के सभी ब्लॉकों से करीब आट सो टॉप टेन चातर चातराओं को किया सम्मानित चातर चातराओं से कहा अपना तै करो लक्ष बनो गंभीर अपने आप से करो बात की कैसे करे अपनी समस्या का निदान बनो देश का जिम्मेदार नाग्रेग युगपुर्विस ब्रमलीन महंत दिग्विजे नात और राश्यसंतर ब्रमलीन महंत अवैदे नात की पुनिस्मृती में संगीत मैश्री राम कथा ज्यान यग का हुआ विश्राम मुख्य मंत्री एवं गुरक्ष्पित अदीश्वर योगी आदिते नात ने कहा सत्या ग्रही सनातन धर्म की अटूट आस्था है प्रभूर्श्री राम सकरात मक्ता के साथ सत्य की राह पर चलने की प्रेणा देती है श्री राम कथा गुरक्ष्पूर की पहले हाइटेक हेल्थ एटियम का पुद्वार को शुभारम करेंगे सीम योगी शुरुवाती चरण में जनपद में लगेंगे पांच हेल्थ एटियम महज एक सेम्पल में हो सकेगी उनसट चाथे दो शातिर वाहन चूर मनीश रावत और काशिम को रामगरताल थाने के पुलिस ने किया ग्रिफतार एक मोटर स्टाइकल वा एक स्कूटी किया बरामत फीचा जील और गुरेपूर फुटबॉल एसोसेशन के तत्वावधान में चल रहे गुरेपूर फुटबॉल लिग प्रतियोगिता के छटवे दिन गौतम स्पोर्टिंग ने केंड्रिय विज्द्याले नमबर एक को दो सूने से हराकर किया अंक हासिल फुटबॉल एसोसेशन के जिल भान स श ठरिकी में तllesने से हरा कि वीज्द्याले इशन के दून स्क्तियो है विज डोलाम स्कोर है विजय क focus लिगी दो सुने से हरा को धिन पितными हैं विज्द्यां